Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा single colour में डिज़ाइन लेके आई हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें एट के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। फ्रेंड्स, यहाँ से लेकर के यहाँ तक डिज़ाइन हमारा आठ लाइन में बनके कंप्लीट होगा। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को आप बच्चों के SWEATER में, CARDIGAN में, कोटी में, जेंट्स SWEATER में, कैप में कहीं भी डालिएगा, बनके बहुत ही सुंदर नज़र आता है। जितना देखने में सुंदर है, बनाने में उतना ही आसान है। तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें एट के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने अठारह फंदे लिए हुए हैं। सबसे पहले आप आठ फंदे ले लीजिएगा, फिर से आठ फंदे और लास्ट में दो फंदे हमने एक्स्ट्रा लेने हैं। तो यहाँ निडल पे मेरे एटीन फंदे हैं। ये डिज़ाइन हमारा आठ लाइनों का है, सीधी तरफ से शुरू होगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप बॉर्डर बना लीजिएगा। बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ से ये डिज़ाइन हमारा शुरू हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे डिज़ाइन के फर्स्ट रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की सेकंड रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ करके पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। यहाँ पे सेकंड रो को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन की थर्ड रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ करके पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। यहाँ पे डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की फोर्थ रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे और पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। यहाँ पे डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिज़ाइन की फिफ्थ रो। इस रो को फ्रंट ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एच के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब आठ फंदों में हम डिज़ाइन बनाएंगे। अब यहाँ से डिज़ाइन के फंदे हमारे शुरू हो रहे हैं। तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाने हैं। सबसे पहले इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे, इसको निकालेंगे नहीं अभी। इस लूप को थोड़ा ऊपर तक खींच लीजिएगा, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे। तो यहाँ पे हमारे एक फंदे से तीन फंदे बन गए हैं, एक, दो, तीन। फिर से हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाने हैं। इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे, लूप को हम थोड़ा ऊपर तक खींचेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बन गए हैं, इसको हम ऐसे निकाल देंगे। आगे हमने तीन फंदे सीधे बुनने हैं।
एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं आठ फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। तीन फंदे हमने सीधे बुने हैं, एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए हैं, फिर एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए हैं, फिर तीन फंदे हमने सीधे बुने हैं। अब फिर से रिपीट कर रहे हैं, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, दो, तीन। फिर हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाने हैं। पहले इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे, लूप को हम थोड़ा ऊपर तक खींचेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बन गए हैं। बाद में इसको हम ऐसे निकाल देंगे। अब इस फंदे के भी हमने तीन फंदे बनाने हैं। इस तरीके से एक फंदा हमारा बन गया है। धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बन गए हैं। बाद में इसको हम ऐसे निकाल देंगे और तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। लास्ट में एच के फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन के सिक्स रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। अब जो हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे इसको हमने बुनना नहीं है। तीनों फंदों को हम ऐसे स्लिप कर लेंगे, बिना बुने ऐसे ले लेंगे सिलाई पे। फिर आगे वाले जो तीन फंदे हैं, तीनों फंदों को हम बिना बुने ऐसे ले लेंगे सिलाई पे, इसको बुनना नहीं है। फिर से हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं आठ फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर तीन फंदों को स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदों को स्लिप करेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। फिर से रिपीट कर रहे हैं, तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे सिलाई पे। फिर इन तीन फंदों को भी हम बिना बुने ऐसे ले लेंगे सिलाई पे, इनको बुनना नहीं है। फिर तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे और लास्ट में एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पे डिज़ाइन की सिक्स रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिज़ाइन की सेवन्थ रो। सबसे पहले एच के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब ये जो तीन फंदे हमारे सीधे दिखाई दे रहे हैं, इसमें एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये जो तीन का ग्रुप है और आगे के दो फंदे हैं, इनको हमने ट्विस्ट करना है। इस वाले फंदे को हम आगे लाएंगे और ये जो आगे दो फंदे हैं इनको हमने पीछे लाना है। ये जो तीन फंदों का ग्रुप है इसमें हम सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे के दो फंदे हम ऐसे निकाल देंगे। वापस से हम दो फंदों को लेफ्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे इस तरीके से। अब ये फंदे हमारे पीछे आ गए हैं। अब ये तीन फंदों को हम सिलाई पे ऐसे ले लेंगे। अब तीन फंदों को हम आगे की तरफ से सीधा बुन लेंगे, यानी तीन का एक कर देंगे। फिर दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे।
इस तरीके से। अब इधर भी हमने ऐसे ही करना है। ये दो फंदे हैं, इसको हम आगे लाएँगे और ये जो तीन फंदों का ग्रुप है, इसको हम पीछे ले जाएँगे। पीछे की तरफ़ से दो फंदों में सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे के तीन फंदों को ऐसे निकाल लेंगे और वापस से हम लेफ़्ट हैंड की निडल पे ऐसे ले लेंगे। अब ये तीन फंदे हमारे पीछे आ गए हैं। दोनों फंदों को हम लेफ़्ट हैंड की निडल पे ऐसे ले लेंगे। अब दो फंदों को हम सीधा बुनेंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं, तीनों फंदों का एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ़ से तीन फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। तो एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं आठ फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। देखिएगा फ्रेंड्स, एक फंदा हमारा ये है और एक फंदा ये है। बीच में जो छह फंदे हैं, यहाँ पे हमारा डिज़ाइन बना हुआ है। अब फिर से रिपीट कर रहे हैं। सबसे पहले एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब फिर से हमने तीन फंदों को ट्विस्ट करना है। ये तीन फंदे हमने आगे लाने हैं और दो फंदों को हमने पीछे लाना है। आगे की तरफ़ से तीनों फंदों में हम सिलाई को ऐसे लेंगे और आगे के दो फंदे ऐसे निकाल देंगे। वापस से हम लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे दोनों फंदों को। अब ये फंदे हमारे पीछे आ गए हैं और ये तीन फंदे हमारे आगे आ जाएँगे। ये जो तीन फंदे हैं, इसको हम आगे की तरफ़ से तीन फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। अब ये तीन फंदों को भी हम ट्विस्ट करेंगे। अब हम पीछे की तरफ़ से दोनों फंदों को ऐसे ले लेंगे सिलाई में और आगे के जो तीन फंदे इसको ऐसे निकाल के लेफ़्ट हैंड की निडल पे ऐसे ले लेंगे। अब ये फंदे हमारे पीछे आ गए हैं और ये दो फंदे हमारे बीच में आ गए हैं। अब इसको भी हम लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। अब ये तीन फंदों को एक साथ हम ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ़ से तीन फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। लास्ट में एच के फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारी सेवन्थ रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की एट्थ रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी एट्थ रो बन के कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आठ लाइनों में डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो गया है। आगे आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। तो फ्रेंड्स, जब आप इन आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिज़ाइन बन के कुछ इस तरह नज़र आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। उम्मीद करती हूँ आज का डिज़ाइन आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।